न तलवार की धार से, न गोलियों की बौछार से, बंदा डरता है तो सिर्फ परवरदिगार से। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपनी पॉपुलर फिल्म आवाज के लिए जाने जाने वाले अभिनेता Raaj Kumar की, जिन्होंने अपने रूमानी अंदाज में बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई। यह उन अभिनेताओं में से एक थे जिन्होंने Raaj Kumar बनकर न सिर्फ दर्शकों के बीच बल्कि पूरी इंडस्ट्री में अपना राज्य किया था। दोस्तों, आप दमदार एक्टर Raaj Kumar के बारे में तो सब जानते होंगे, लेकिन क्या आप उनकी खूबसूरत बेटी के बारे में जानते हैं कि वह कौन है, क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं? तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इन सवालों के जवाब को तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। फिल्म इंडस्ट्री के दमदार किरदारों में अभिनेता Raaj Kumar का जन्म आठ अक्टूबर उन्नीस सौ छब्बीस को पाकिस्तान में हुआ था। इनका असली नाम कुलभूषण पंडित था। इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई मुंबई में ही कंप्लीट की थी। बात करें इनके अभिनय करियर की तो अभिनेता Raaj Kumar फिल्म में आने से पहले सब इंस्पेक्टर के रूप में काम किया करते थे, लेकिन साल उन्नीस सौ बावन की फिल्म रंगीला से इन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपना पहला कदम रखा है। लेकिन इन्हें साल उन्नीस सौ सत्तावन की फिल्म मदर इंडिया से सफलता हासिल हुई, जिसके बाद इन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री को एक से बढ़कर एक फिल्मों से नवाजा, जिनमें सौदागर, मरते दम तक, तिरंगा और हीर रांझा जैसी बेहतरीन फिल्में शामिल हैं। इन्होंने अपने चालीस साल के लंबे फिल्मी करियर में सौ से अधिक फिल्मों में अपने अभिनय का जादू चलाया। भले ही आज दिग्गज अभिनेता Raaj Kumar हमारे बीच नहीं है, लेकिन इनके द्वारा बोले गए दमदार डायलॉग आज भी लोगों के जुबां पर बने रहते हैं। अगर बात की जाए इस दमदार अभिनेता की खूबसूरत बेटी के बारे में तो बेटी का नाम वास्तविकता पंडित है। इनका जन्म उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ और इन्होंने अपने पिता के नक्शे कदम पर चलते हुए फिल्मी दुनिया में अपना करियर बनाने का फैसला किया। इन्होंने उन्नीस सौ छियानवे की फिल्म ऐसी भी क्या जल्दी में बॉलीवुड में पहला कदम रखा। इस फिल्म में इनके अभिनय को कुछ खास पसंद नहीं किया गया, जिसके बाद यह दो हज़ार छह की film eight the power of Sunny में नजर आई, पर इनके अभिनय को दर्शकों ने कुछ खास पसंद नहीं किया, जिसके बाद वास्तविकता धीरे धीरे मुंबई की नगरी से दूरी बनाती चली गई और आज इन्हें किसी भी फिल्म में नहीं देखा जाता है। दोस्तों, आपको Raaj Kumar की बेटी के बारे में जानकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।